तो जी बहुत बहुत स्वागत है आप सभी लोगों का khabar yaar में और साथ ही Sports Yaari में भी आप सभी लोगों का स्वागत है। khabar yaar के सेगमेंट में आज जो सबसे महत्वपूर्ण बात है, जो सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ है, वो ये है कि बैडमिंटन से जिस तरीके से कल का जो मुकाबला खेला गया BWF World Championship के srikanth जो kidambi फाइनल में पहुंच गए हैं। उन्होंने भारत के ही लक्ष्य सेन को हराया और जिस तरीके से कल का मुकाबला चला बेहद ही रोमांचक मुकाबला रहा। साथ ही पहले सेट में हमने देखा कि लक्ष्य सेन ने शानदार खेल, शानदार गेम दिखाया, वहां पर उन्होंने जिस तरीके से खेला, बढ़त बनाई। दूसरे, दूसरे राउंड में जिस तरीके से फिर किदाम्बी ने वापसी की, उसके बाद फिर जो तीसरा मुकाबला था वो भी काफी रोमांचक देखने को मिला। तो कुल मिला जुलाकर बैडमिंटन से ये सबसे बड़ी खुशखबरी है, अपने ही दो, अपने ही देश के दोनों खिलाड़ी वहां पर सेमीफाइनल में आमने सामने थे और ये भी एक ऐतिहासिक मुकाबला था, ऐतिहासिक मोमेंट था और जिस तरीके से उन्होंने खेला वो भी काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट था टीम के लिए। साथ ही ये सबसे बड़ी चीज है कि अब इस समय जो srikanth kidambi हैं वो फाइनल में पहुंच गए हैं। वहां पर उनका मुकाबला जो होगा वो फिलहाल अभी एंडरसन एंटोनस यानी कि डेनमार्क और सिंगापुर का जो मुकाबला खेला जाएगा सेमीफाइनल में, उस विजेता के साथ श्रीकांत को फाइनल में खेलना पड़ेगा और जैसा कुछ मैच का हाल होगा हम जरूर आपको अपडेट करेंगे। तो फिलहाल ये जो कल का जिस तरीके से अपडेट भी दिया गया था, धीरज भाई मनोज भाई ने उस खबर को अपडेट किया था, सबसे जरूरी खबर थी और सबसे महत्वपूर्ण। इसके अलावा एक और जो khabar yaar में दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट खबर है जिसको आप लोग पसंद भी करते हैं, Hockey मुकाबले की। जिस तरीके से ओलंपिक में भारतीय टीम ने प्रदर्शन किया था, उसके बाद एशियन चैंपियन जो खेला जा रहा है वहां पर जिस तरीके से भारतीय टीम का अभी तक प्रदर्शन था, पहला मुकाबला कोरिया के साथ था, थोड़ा सा भारतीय टीम ने शुरुआत अच्छी की, लेकिन हाँ धीरे धीरे उस मुकाबले में हमने देखा कि आखिरी के समय में जाकर कोरिया ने वापसी की और भारत ने दो दो से ड्रॉ खेला। लेकिन उसके बाद जिस तरीके से भारत ने बांग्लादेश के खिलाफ प्रदर्शन किया, एक तरफा मुकाबला जीता। फिर जो पिछला मुकाबला था पाकिस्तान के साथ, वहां पर जिस तरीके से भारतीय टीम ने खेला वो भी अपने आप में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट था। लेकिन हाँ वही चीज है जो एक एक तरफा जीत तीन एक से भारत ने वहां हासिल की, लेकिन हाँ थोड़ा सा संघर्ष करना पड़ा था। लेकिन आज जो मुकाबला होगा भारत का वो होगा आ, जापान के साथ और जापान से भारत को एक कड़ी टक्कर की उम्मीद है, रोमांचक मुकाबला भी होने की उम्मीद है। जिस तरीके से हम जानते हैं कि भारतीय टीम अभी एशियन चैंपियन ट्रॉफी जो खेला जा रहा है उसकी डिफेंस चैंपियन है और यहाँ पर जिस तरीके से जापान को भी हम जानते हैं कि वो एशियन चैंपियन है, तो फिलहाल जिस तरीके से मुकाबला होगा वो देखने वाली बात होगी। तकरीबन तीन बजे मुकाबला खेला जाएगा। जैसा कुछ अपडेट होगा उसको लेकर भी हम हाजिर होंगे। आप जरूर Hockey पर भी नजर बनाए रखिएगा, साथ ही बैडमिंटन का जो गेम था उस पर भी नजर बनाए रखिएगा। इसके अलावा अगर हम बात करें क्रिकेट की तो वहां पर से भी जो साउथ अफ्रीका भारतीय टीम पहुंची, वहां पर तैयारियां शुरू कर दी है। जिस तरीके से कल हमने देखा पहले सेशन का जो विराट कोहली ने पोस्ट भी किया, ट्विटर पर उन्होंने बीसीसीआई ने पोस्ट किया था जिस पर विराट कोहली दिख रहे थे, पूरी टीम दिख रही थी, यानी कि जो माहौल था टीम का वो काफी अच्छा दिख रहा था। तो ये टीम के लिहाज से जो पूरा जो पूरा सिचुएशन चल रहा था उस लिहाज से देखा जाए तो काफी ज्यादा ये भी अच्छी खबर है। उसके अलावा जो इसके बाद अगर देखा जाए तो एक और खबर थी जिसको लेकर यहाँ पर सौरभ गांगुली को लेकर गुड़गांव में वो पहुंचे थे और वहां उनसे एक प्रोग्राम में वहां गए हुए थे, उनसे वहां सवाल किया गया विराट कोहली को लेकर, तो उन्होंने कहा देखिए विराट कोहली उनका Attitude अच्छा है लेकिन वो झगड़ा कर लेते हैं। अब इसको किस चीज़ से तमाम जोड़कर भी देखा जा रहा है भाई विराट वाले मसले को लेकर, लेकिन वो जाहिर सी बात है कि ऐसे माहौल में उन्होंने बात कह दी और उसके बाद से भी उसको यहाँ से विराट वर्सेस दादा करके भी देखा जा रहा है, लेकिन ये बयान ऐसे माहौल में काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। इसके अलावा क्रिकेट जगत से अगर देखी जाए तो एक और जो सबसे इंपॉर्टेंट या कहें कि भी बड़ी खबर है आईपीएल को लेकर, जिस तरीके से कल जो एक अनाउंसमेंट हुई और जिस तरीके से गौतम गंभीर की आईपीएल में फिर से वापसी की खबर आई। दरअसल लखनऊ की टीम यानी कि आईपीएल की जो दो नई टीमें आई हैं लखनऊ और अहमदाबाद, लखनऊ तकरीबन तकरीबन अपनी टीम बनानी शुरुआत कर दी है। खबरें आती हैं कि केएल राहुल उस टीम से जुड़ेंगे, खबरें आती हैं कि अब आज जो कंफर्म खबर आ गई है वो है कि गौतम गंभीर लखनऊ टीम के mentor as a mentor join करेंगे। हम लोग जैसा कि हम सभी जानते हैं कि गौतम गंभीर जब केकेआर में थे, कोलकाता की टीम भी दो बार चैंपियन रह चुकी है और गौतम गंभीर जिस तरीके से फाइटिंग स्पिरिट के साथ खेलते हैं वो काफी ज्यादा दिलचस्प हो जाता है। तो उस लिहाज से भी देखना अपने आप में काफी महत्वपूर्ण रहेगा। और साथ ही जो आ, साथ ही जो साउथ अफ्रीका टूर को लेकर एक और अपडेट थी वो ये थी कि रोहित शर्मा चोट की वजह से बाहर थे, तो उनकी जगह जो वाइस कैप्टन को लेकर टेस्ट मैचों में बात चल रही थी कि क्या फिर से टीम मैनेजमेंट रहाणे की तरफ जाएंगे या फिर क्या निर्णय हो सकता है, तो उसको लेकर कल बीसीसीआई ने कंफर्म कर दिया। बीसीसीआई ने ये अपनी प्रेस रिलीज कर ये बातें सामने रखी कि अब जो टेस्ट सीरीज खेली जाएगी उसके लिए वाइस कैप्टन केएल राहुल होंगे। तो केएल राहुल के लिए बड़ी चीज़ है जिस तरीके से उनके उनके लिए ये मौका मिला है और उनका जो फॉर्म है उन सभी लिहाजों से देखा जाए तो ये काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाला है केएल राहुल के लिए, और उनका जो प्रदर्शन होता है उस लिहाज से देखें तो भविष्य के लिए भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला होगा। आप लोग की जो राय होती है केएल राहुल के वाइस कैप्टन को लेकर उसको कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। साथ ही एक और जो खबर खबर आई थी कि भाई बीसीसीआई बीसीसीआई के जो चिकित्सा अधिकारी थे उन्होंने इस्तीफा दे दिया है। कि उनका कुछ पर्सनल रीजन था। बीसीसीआई के जो अभिजीत साल्वी थे वो अपने व्यक्तिगत कारणों के चलते उन्होंने इस्तीफा दे दिया। उसको लेकर वो लगातार टीम से जुड़े थे, कोविड काल में उन्होंने टीम के साथ बढ़िया काम किया था। तो इन सारे चीज़ों को लेकर भी अंडर सिक्सटीन टूर्नामेंट में खिलाड़ियों की उम्र जानने को लेकर उनको पड़ती सी जरूरत, तमाम चीज़ों को लेकर उनका जो रोल था उसको लेकर अभी वो इस्तीफा दे दी है। अभी नोटिस पीरियड पर चल रहे हैं। तो ये भी एक बीसीसीआई जो तमाम मैटर चल रहा था उसमें भी इससे देखा जाए तो ये भी एक थोड़ी सी हैपनिंग वाली जरूर खबर है। इन सब के बीच अगर देखा जाए तो एक और खबर थी जो थी कि चेतेश्वर पुजारा साउथ अफ्रीका पहुंच चुके हैं, उनके फॉर्म को लेकर लगातार सवाल है। इस बीच बीसीसीआई ने उनसे एक बीसीसीआई के इंटरव्यू में उन्होंने कहा कि आ, उन्होंने अपने बल्लेबाजी को लेकर कहा कि जाई देखिए विदेशी दौरों में भारतीय तेज गेंदबाजों का जो प्रदर्शन होता है वो काफ़ी अच्छा होता है। ये चेतेश्वर पुजारा ने कहा। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि जब साउथ अफ्रीका में भारतीय टीम खेली है या अभी तक जो रिकॉर्ड दिखते हैं वहां पर मोहम्मद शमी के जो रिकॉर्ड है काफ़ी बेहतर हैं। तो उस लिहाज से देखा जाए शमी हो गए या फिर बुमराह हो गए, तमाम गेंदबाजों पर नजर रहेगी। तो उसको लेकर चेतेश्वर पुजारा ने जरूर एक छोटा सा बयान दिया है और उन्होंने बोला है कि यहाँ भी तेज गेंदबाजी भारत को जीत की वजह बनते हैं। तो वही बातें चेतेश्वर पुजारा ने कही है, शायद वो रिकॉर्डों को लेकर ही बात कही है। और, और हम सभी जानते हैं कि साउथ अफ्रीका में जो कंडीशन होती है तेज गेंदबाजों के लिए वो काफ़ी ज़्यादा अनुकूल होती है। साथ ही अब ये भी देखना होगा कि किस तरीके से चेतेश्वर पुजारा और जिस तरीके से सवाल था रहाणे के ऊपर वो कैसी वहां पर बल्लेबाजी करते हैं, इन सभी चीज़ों का जो भी होगा जब टूर शुरू होगा छब्बीस तारीख से भारत का जो पहला मुकाबला होगा सेंचुरियन में, उस पर हम आपको अपडेट देंगे क्या रहेगा हाल, वो सारी चीज़ें हम बताएंगे। लेकिन सारी अपडेट आज की KHABAR yaar में यही थी। उसके अलावा अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो कमेंट बॉक्स जरूर करें, कमेंट में जरूर बताएं। साथ ही साथ ही Sports Yaari को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हमारा भी एक है कि भाई नए साल से पहले हम भी चार लाख के आसपास पहुंच जाएं, चार लाख हम भी कंप्लीट कर लें। उसके अलावा अगर आप आज का जो मुकाबला Hockey का मुकाबला जरूर देखें, साथ ही बैडमिंटन के मुकाबले मुकाबले पर भी आप नजर बनाए रखें, क्योंकि ये दोनों आप क्रिकेट को पसंद करते हैं लेकिन Hockey को अगर आप पसंद करेंगे जिस तरीके से ओलंपिक में आपने पसंद किया उसी लिहाज से आज का मुकाबला जापान से है और वो भी काफ़ी इंपॉर्टेंट मुकाबला है, काफ़ी ज़्यादा रोमांचक होने वाला है, क्योंकि भारत और जापान के जब मुकाबले Hockey में होते हैं तो वो देखने में काफ़ी बढ़िया रहते हैं, टक्कर बराबर की ही मिलती है। तो ऐसे में उस मुकाबले को आप मत भूलिएगा। बाकी जो बैडमिंटन का दूसरा सेमीफाइनल मुकाबला आज खेला जाएगा डेनमार्क के बीच में और दूसरा जो दूसरी टीम है वो मैं नाम भूल गया उसका, दूसरी टीम के बीच में खेला जाएगा, तो वहां पर भी जो मुकाबला होगा वो, वो भी काफी इंपॉर्टेंट होगा कि भाई जो भारत के श्रीकांत है उनका किस टीम से फेस करना पड़ेगा। तो फिलहाल ये थी KHABAR yaar में अपडेट। इसके अलावा अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। साथ ही अगर आपने अभी तक Sports Yaari को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज Sports Yaari को सब्सक्राइब कर लीजिए।